हेलो फ्रेंड्स, आजकल ज़्यादातर बच्चे Junk Food खाना पसंद करते हैं, जिसका सीधा असर उनके स्वास्थ्य पर पड़ता है। Junk Food या पैक्स Food खाने से, खाने की वजह से बच्चों को पेट संबंधी कई समस्याएँ हो सकती हैं, क्योंकि Junk Food में ज़्यादा तेल और मसालों का इस्तेमाल किया जाता है, जो पाचन तंत्र को कमज़ोर कर सकता है, जिसकी वजह से बच्चों को आगे जाकर कई परेशानियाँ हो सकती है। लेकिन अगर आप अपने बच्चों को पौष्टिक आहार खिलाते हैं तो बच्चों के पाचन तंत्र मजबूत रहेंगे। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में बच्चों के पाचन तंत्र को कैसे मजबूत किया जा सकता है। केले का सेवन होता है लाभदायक। बच्चों के पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए केला काफ़ी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि केले में फाइबर की अधिक मात्रा मौजूद होती है, जो पाचन तंत्र को मजबूत बनाती है। लेकिन बच्चों को एक केले से ज़्यादा नहीं खिलाना चाहिए। दही का करना चाहिए सेवन। बच्चों के पाचन तंत्र को मजबूत करने के लिए दही काफ़ी लाभदायक साबित होता है, क्योंकि दही में अच्छे बैक्टीरिया और प्रोबायोटिक्स होते हैं, इसलिए बच्चों को रोज़ाना थोड़े दही का सेवन कराना चाहिए। लेकिन बच्चों को दही खिलाने से पहले उसमें थोड़ा सा पानी मिला देना चाहिए, ताकि दही थोड़ा पतला हो जाए, क्योंकि पतला दही बच्चों को जल्दी पच जाता है। Broccoli का सेवन होता है फ़ायदेमंद। Broccoli का सेवन काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि Broccoli में फाइबर, फॉलेट, कैल्शियम और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसके सेवन से बच्चों का पाचन तंत्र मजबूत होता है। अंगूर के सेवन से मजबूत होता है पाचन तंत्र। अंगूर का सेवन बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि अंगूर में फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जिसके सेवन से बच्चों का पाचन तंत्र मजबूत होता है, जिससे खाना अच्छी तरह से पच जाता है। सेब का सेवन होता है फ़ायदेमंद। सेब का सेवन भी बच्चों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है, क्योंकि सेब में भी भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है, जिसके सेवन से बच्चों का पाचन तंत्र मजबूत होता है। साथ ही सेब के सेवन से बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी मजबूत होती है। इसके लिए बच्चों को रोज़ाना बस एक सेब का सेवन कराना चाहिए। Thanks for watching. Please like, share and subscribe.